नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देखना शुरू कर चुके हैं Madhya Pradesh की महाडिबेट। मैं हूं अपर्णा मौजम। आज बात सरकार के फॉर्मूले पर। दरअसल nda में सरकार गठन को लेकर फार्मूला तय हो गया है। 9 जून को नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। तो मोदी सरकार 3.0 का फार्मूला तैयार हो गया है। nda के सहयोगी दल सीधे तौर पर मंत्रालय को लेकर कोई मांग नहीं कर रहे हैं, लेकिन अंदर खाने चर्चा है टीडीपी और जेडीयू सरकार में बड़े मंत्रालय की उम्मीद कर रहे हैं। इसको लेकर अपनी बात भी अंदर रखी जा चुकी है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि बड़े और अहम मंत्रालय बीजेपी अपने पास ही रखेगी।
प्रधानमंत्री मोदी जी तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
सरकार का फार्मूला तय, मिले सुर, ताल और लय। सहयोगियों की डिमांड हाई, बात मंत्री स्पीकर तक आई।
जब हम nda का हिस्सा हैं तो कुछ मंत्री पद, पद हमारे हिस्से में आएंगे। हाँ, विशेष राज्य का दर्जा बिहार को मिले, ये हमारी इच्छा जरूर है।
nda को सपोर्ट करने के लिए बोलकर मैं उधर आया था, तो इसीलिए इस वक्त मेरी मांग है कि हमको क्या कैबिनेट मंत्री पद मिलना चाहिए।
बैठक में बनी बात, 9 जून को शपथ। तीसरी बार मोदी सरकार का गठन होने जा रहा है। इस बार सहयोगी दलों की मांग भी बीजेपी के लिए एक चुनौती है। हालांकि कहा यह जा रहा है कि बड़े मंत्रालय बीजेपी अपने पास रखेगी। उधर Madhya Pradesh से शिवराज सिंह को बड़ी जिम्मेदारी मिलने की सुगबुगाहट है। आज Madhya Pradesh की महाडिबेट इसी पर। तो फिलहाल मंत्रालय और मंत्री पदों को लेकर nda में चर्चाओं का दौर जारी है। उधर Madhya Pradesh में शिवराज सिंह चौहान को सरकार में बड़ा पद देने की मांग की जा रही है। ये मांग एमपी कांग्रेस के नेताओं की ओर से की गई है। एमपी में बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया। ऐसे में कई चेहरे हैं जो मंत्री पद की दौड़ में हैं। खैर, ये वक्त के साथ पता चलेगा किसे क्या मिलेगा। फिलहाल वक्त है Madhya Pradesh की महाडिबेट के सवालों पर नजर डालने का। आइए देखते हैं कि वो कौन कौन सवाल हैं जिन पर आज हमारी नजर रहेगी। तो मंत्रालय और मंत्री पदों को लेकर nda में चर्चाओं का दौर जारी है। nda में क्या सरकार का फार्मूला तय हो गया है, पहला सवाल ये रहेगा। अगला सवाल, जितनी संख्या क्या उतनी होगी हिस्सेदारी, ये भी एक महत्वपूर्ण सवाल है। और एक और सवाल जो आखिरी सवाल रहेगा इस डिबेट का, nda का फार्मूला कितना फिट, इस पर भी हम बात करेंगे।
हमारे साथ खास मेहमान जुड़ेंगे। तो फिलहाल मंत्रालय और मंत्री पदों को लेकर nda में चर्चाओं का दौर जारी है। Madhya Pradesh में शिवराज सिंह चौहान को जिस तरह हमने बताया कि सरकार में बड़ा पद देने की मांग कांग्रेस कर रही है। खास मेहमान कौन है उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। अवनीश बुंदेला जी हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, जयंत वर्मा जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, अजय धवले जी हैं, बीजेपी प्रवक्ता हैं और मेरे साथ स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं इस डिबेट में हमें संजय राणा जी बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। अवनीश बुंदेला जी, Madhya Pradesh में कांग्रेस का सूपड़ा तो साफ हो गया, लेकिन Madhya Pradesh कांग्रेस को शिवराज सिंह चौहान बहुत भा रहे हैं आजकल।
अपर्णा जी, ये बात देखिए ऐसी है कि ये बात आई थी कि शिवराज जी को जिम्मेदारी मिलना चाहिए, तो हमने यही कहा था कि शिवराज जी 18 साल तक प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, आठ लाख से ज़्यादा मतों से जीते हैं और मोदी जी सिर्फ एक लाख बावन हज़ार से जीते हैं। तो इस नाते हमने कहा था अगर शिवराज जी को मौका मिले, शिवराज जी एक्चुअल ओबीसी हैं, लगता है कि हाँ ओबीसी, मोदी जी डाउट है कि ओबीसी हैं।
हम्म लगता है।
देखिए कहने का मतलब वो हमेशा शिवराज जी ने ओबीसी वर्ग के लिए काम करने का प्रयास किया है और लग, और उन्होंने प्रदेश की सेवा की है। तो अगर Madhya Pradesh से देखिए प्रधानमंत्री बनेगा तो हमको खुशी होगी, किसी भी दल का हो, बात वो नहीं है। मतलब हमारी इच्छा है कि अगर Madhya Pradesh से बनेगा तो खुशी की बात है, भले ही हम कांग्रेस के हो बीजेपी के। बाकी इसके अलावा देखिए हंसी तो आज इस बात पर आ रही है अपर्णा जी कि 400 पार 400 पार की मोदी गारंटी की बात पर हम चर्चा करते रहे चुनाव के दौरान, मोदी की गारंटी, मोदी की गारंटी, और 400 पार तो छोड़े 200 पार में पसीने आ गए। और आज जो है चंद्रबाबू नायडू नीतीश कुमार की गारंटी पे सरकार बनाने की नौबत आ रही है। मतलब जो मोदी की गारंटी से आप इन दो की, हालांकि ये भाजपा का मोदी सरकार जो बनने जा रही है इनका अंदरूनी विषय है अपर्णा जी, लेकिन अब फिर भी राजनीति में चुटकियां ली जाती तो हमने भी चुटकी ले ली। तो हम यही कहेंगे देखिए अब ये बंदर बांट वाली सरकार है, क्योंकि देखिए सबसे बड़ी बात, अगर आप एक विचारधारा से होते, अगर आप साथ में चुनाव लड़े होते गठबंधन में तो अलग बात है।
हम्म
मैं गठबंधन की राजनीति के खिलाफ नहीं हूँ अपर्णा जी, बात इतनी सी है कि ये कहेंगे मोदी जी का इनका कोर एजेंडा यूसीसी एनआरसी, ये चंद्रबाबू नायडू नीतीश कुमार कहेंगे ना, ये कहेंगे एक देश एक एक चुनाव, ये दोनों कहेंगे ना।
हम्म
ऐसे कई मुद्दे हैं जिन पर इन दोनों में एक राय नहीं बन सकती।
ठीक है, अच्छा।
तो बात सिर्फ इस बात का है कि सरकार अब कैसे चलेगी, ठीक है सरकार गठित हो, प्रधानमंत्री जो भी बने बने, ये इनका विषय है, लेकिन हाँ दिलचस्प रहेगा अपर्णा जी सब देखना।
अच्छा, तमाशा बैठने की चाह में आप बैठे हुए हैं कि तमाशा होगा। <coughs> ठीक है धवले जी, आ, मंथन बैठकों का दौर जारी है, Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री भी दिल्ली में पहुंच चुके हैं। आ, ऐसे में सरकार की सेहत स्वस्थ रहे इसको लेकर एक बड़े आकार पर, बड़े स्तर पर मंथन किया जा रहा है, लेकिन क्या जितनी संख्या उतनी हिस्सेदारी देखने को मिलेगी? और जिस तरह से अवनीश बुंदेला जी ने कहा कि जो अलग-अलग मुद्दों पर अलग-अलग राय रखते हैं, कैसे एक प्लेटफॉर्म पर साथ काम कर पाएंगे?
जी अपर्णा जी, पहली बात तो अवनीश जी ने जो दोनों प्रश्न उठाए उनका दोनों का उत्तर दूंगा। पहला काउंट ये है कि आ, सरकार कैसे काम करेगी, तो ये आप सभी की जानकारी के लिए, देश की जानकारी के लिए कि ये प्री पोल अलायंस था। nda प्री पोल अलायंस को 292 सीटें मिली है। तो एजेंडा भारतीय जनता पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी का संकल्प हमारी अलायंस को पता था और हमारा जो देश को लेके विजन था वो हमारे अलायंस को पता था। हमारे अलायंस ने ही आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा है और nda को समग्र रूप से आज जो सरकार स्थापन हो जा रही है nda की है। दो बड़े काउंट इन्होंने जो कहे हैं कि ये बड़े खुश हो रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि समूचा india alliance मिलाकर 232 सीटें ला चुका है, उतनी अकेली हमारी भारतीय जनता पार्टी की उससे अधिक है। रही बात कोalition पॉलिटिक्स की, तो 2004 का उदाहरण ले लीजिए, कांग्रेस की 145 सीटें थी तो भी कोalition का नेतृत्व किया, यूपीए वन स्थापित किया। कांग्रेस के 2009 में 205 सीटें थी, पूरे अलायंस की मिलकर यूपीए टू की दो सौ टू सिक्सटी फाइव सीटें थी, तब भी यूपीए की सरकार चली। तो प्रश्न वो उठा रहे हैं, पड़ोसी, हमारा बच्चा फेल हो जाए तो चलेगा, लेकिन पड़ोसी का बच्चा मेरिट नहीं आया, उस पर खुश होने वाले लोग आज जिस प्रकार से मिठाई बांट रहे हैं, जिस प्रकार से उत्साह मना रहे हैं, यह बड़ी देखने वाली बात है।
हम्म
एक हिसाब इन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 240 सीटें आई, दो सौ बहत्तर पार नहीं कर पाई। उस हिसाब से शिवराज सिंह चौहान जी को प्रधानमंत्री पद के लिए जो कांग्रेस आज उत्साहित है। और देखिए, माननीय शिवराज जी भारतीय जनता पार्टी के बड़े ही जन नेता है, जन हितैषी राजनीति करते रहे हैं। Madhya Pradesh में जिस प्रकार से आज उन्होंने ऐतिहासिक जीत पाई है, साढ़े आठ लाख वोटों की जीत कम नहीं होती, लेकिन उसी हिसाब से अगर लॉजिक लगा लिया जाए तो राहुल गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस कभी 50 पार नहीं आ पाई, गांधी परिवार के नेतृत्व में कांग्रेस 50 पार नहीं आई, खड़गे जी के नेतृत्व में कांग्रेस 99 पे आ गई। तो इस हिसाब से तो गांधी परिवार ने कांग्रेस का नेतृत्व छोड़ देना चाहिए।
हम्म
लेकिन ठीक है, कांग्रेस ने कुल तीन चुनाव में जितनी सीटें नहीं प्राप्त की, आप चौदह का ले लीजिए, उन्नीस का ले लीजिए, या हमारा नाइनटीन दो हजार चौबीस का ले लीजिए, 195 के आसपास ही इनकी सीटें आती है।
ठीक है,
लेकिन भारतीय जनता पार्टी एक चुनाव में जनरल इलेक्शन में, यह पहली बार है आदरणीय पंडित नेहरू जी के बाद में कि कोई प्रधानमंत्री अपनी प्रो इनकम्बेंसी की सरकार को, प्रो इनकम्बेंसी के वोट पर सरकार को वापस लेके आया है। और ये इनको अगर खुशी है कि भारतीय जनता पार्टी को 240 मिले, दो सौ बहत्तर नहीं, लेकिन अर्थमेटिक ये कहता है कि nda सरकार बनाने जा रहा है, आपको पुनः पांच वर्ष विपक्ष में बैठने का मैंडेट मिला है, जनहित की राजनीति कीजिए, फिर से विपक्ष में बैठिए, जनता के मुद्दे उठाइए।
हम्म ठीक है, अरे ऐसे ना मुद्दे उठा ले कि कल को सत्ता पक्ष में आके बैठ जाएं।
नहीं बैठेंगे अपर्णा जी, नहीं बैठेंगे।
ठीक है, ठीक है। जयंत वर्मा जी, आ, दो सवाल मेरे रहेंगे। एक तो ओवरऑल सिनेरियो पर, सिनेरियो पर आप चर्चा करेंगे ही, लेकिन एक और सवाल शिवराज सिंह चौहान को लेकर जो कांग्रेस का उत्साह है ना, और दिल्ली से शिवराज सिंह चौहान की तस्वीरें आई, काफी कंफर्टेबल शिवराज सिंह चौहान अब दिल्ली में, दिल्ली की स्थिति में नजर आ रहे हैं।
जी देखिए अपर्णा जी, शिवराज सिंह चौहान को पहले भी जब कमलनाथ जी की सरकार थी उस समय में मोदी जी ने कहा था कि भाई केंद्र में आ जाओ और कृषि मंत्रालय का ऑफर भी शायद था, पर उन्होंने कहा नहीं मैं राज्य की सेवा करूंगा। <clears throat> तो शिवराज जी इतने सीनियर हैं और इतना अनुभव है, और Madhya Pradesh में उनके मुख्यमंत्रित्व काल में वो जो कृषि का कोई अवार्ड मिलता है कृषि का, वो कई बार लगातार मिलता रहा।
जी।
तो मुझे लगता है कि केंद्र में कृषि मंत्रालय उनको मिलेगा। वो तो पक्का है कि वो केंद्र में जाएंगे और कृषि मंत्रालय जहां तक है उनको मिलेगा। और ज्योतिरादित्य सिंधिया और वीडी शर्मा जी, ये दोनों, क्योंकि वीडी शर्मा जी के के नेतृत्व में यहाँ पे पूरी की पूरी सीटें मिली हैं भारतीय जनता पार्टी को, उनतीस के उनतीस। तो ये दो तीन मुझे लगता है कि ये मोदी मंत्रिमंडल जो अब बनने जा रहा है उसमें लगभग तीन तो कम से कम Madhya Pradesh से मंत्री होंगे ही।
हम्म तीन मंत्री पद Madhya Pradesh से तीन मंत्री हो सकते हैं, ये आप कह रहे हैं, ठीक है। संजय राणा सर, ये हम जो कवायदे चल रही हैं, टीडीपी और जेडीयू सामने से कह रहे हैं कि हमारी कोई मांग नहीं है, ठीक है, लेकिन अंदर खाने ऐसी स्थितियों में, परिस्थितियों में क्या होता है ये आप भी बखूबी समझते हैं। लेकिन क्रीमी कैबिनेट की मांग यहाँ पर जो अंदर खाने की जा रही है, किस तरह से बीच का रास्ता यहाँ पर निकाला जाएगा, एक और दूसरा ये सही बात है कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है BJP NDA के अंदर, लेकिन उस पूरे लोकसभा चुनाव के अंदर, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह से थोड़ा सा सहयोगियों को ऊपर रखते हुए काम करना ये अब तक हमने नहीं देखा है, खासकर बीजेपी गवर्नमेंट की अगर बात की जाए तो। कैसे वो वर्किंग स्टाइल चेंज करेंगे, एडजस्ट कैसे करेंगे?
Good evening Aparna, good evening to fellow. पहले देखिए, ऐसा एक हिंदुस्तान की हिस्ट्री में आफ्टर इंडिपेंडेंट उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहला कोई प्रधानमंत्री है जो तीसरे बार इलेक्टेड प्रधानमंत्री जो तीसरे बार शपथ लेने जा रहा है। पहली बार नेहरू जी ने लिया था, दो बार तो इलेक्टेड थे, एक बार सेलेक्टेड थे। तो अब आते हैं मुख्य प्रश्न में आपके। देखिए, ऐसा है कि क्रीमी लेयर या क्रीमी मंत्रालय तो हर पार्टी चाहती है कि कहीं ना कहीं वो अपने लोगों को संतुष्ट कर सके और अपने कार्यकर्ताओं को भी संतुष्ट करे, अपने प्रदेश जहां से वो आते हैं वहां के भी कुछ विकास काम कर सके। देखिए, दोनों, चाहे वो टीडीपी हो चाहे जेडीयू हो, ये पहले भी nda के साथ अलायंस में रहे हैं और आपको पता दोनों जो जेडीयू के शीर्ष नेतृत्व है, चाहे वो नीतीश जी हो चाहे चंद्रबाबू नायडू हो, ये संयोजक भी रह चुके हैं।
हम्म
तो जिस तरह से मंत्रालय की बात चल रही है, जो आपने दिखाया, चाहे कृषि मंत्रालय हो चाहे रेल मंत्रालय हो, ये मंत्रालय इनके पास कृषि तो नहीं थी, रेल मंत्रालय तो नीतीश बाबू खुद हैंडल करते थे।
और कुछ मंत्रालय जो थे टीडीपी के पास पहले हुआ करते थे जब ये nda में अलायंस में थे, और तो ये मंत्रालय का हमें नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी में कोई इतनी प्रॉब्लम आएगी। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का मेन जो मंत्रालय जो रखने का होगा वो होगा डिफेंस, होम मंत्री और विदेश मंत्रालय।
हम्म
मैं वित्त मंत्रालय को भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं देता हूं कि जब जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार भी वित्त मंत्रालय जो है कभी भी स्ट्रांग नहीं रहा है।
हम्म
ये सबसे बड़ी इनकी वीक कड़ी है। देखिए, उसको स्ट्रांग करने की जरूरत है, या तो अपने पास रख के किसी अच्छे मंत्रालय मंत्री को बनाए जो उस मंत्रालय को समझे और करे। मैं किसी की सूझबूझ पे प्रश्न नहीं लगा रहा हूं, सीतारमण जी बहुत अच्छी नेत्री हैं, बहुत ज्ञानी हैं, प्रखर हैं, लेकिन एक मंत्रालय जो होता है उसको चलाने का तरीका अलग होता है। उस मंत्रालय जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि सारी जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होता है, धुरी से जुड़ा होता है, वो मंत्रालय अगर जरा भी गड़बड़ होगा तो पूरी देश की अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो सकती है।
हम्म
तो ये मंत्रालय किसी के पास भी जाए, लेकिन अंत, अंत, अंत में जो लीडर होता है उसके अंतर्गत ही लोग काम करेंगे। और जहां तक शिवराज जी की बात हो रही है, देखिए शिवराज जी नो डाउट, आप देखिए जिस तरह उन्होंने Madhya Pradesh जिताया, हम तो कहेंगे उनके कंधे पे चुनाव था, भारतीय जनता पार्टी और शिवराज जी का योगदान था विधानसभा में। अब मैं आता हूं अगर लोकसभा की बात करें तो नो डाउट 29 की 29 अगर सीट मिलती है और 8 लाख वोटों से वो जीतते हैं तो कहीं ना कहीं उनका महत्व तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
हम्म
अब कोई देखिए पुराने नेता हैं, परिपक्व नेता है, उनको शासन का इतना तजुर्बा है तो हो सकता है उनको कड़ा मंत्र, बड़ा मंत्रालय भी दिया जाए। अगर नहीं भी दिया तो हमें नहीं लगता है कि उनको कोई सर्वोच्च पद पार्टी में मिल सकता है। देखिए जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है, जिसको शासन या प्रशासन चलाने का तजुर्बा होता है, उसको दोनों चीज दी जा सकती है, या तो पार्टी या तो मंत्रालय। अगर मंत्रालय भी देंगे तो कोई बड़ा मंत्रालय देंगे और देना भी चाहिए, क्योंकि उनका जो तजुर्बा है उसको देखते हुए छोटे मोटे मंत्रालय, 8-10 जो मंत्रालय हैं, 7 मंत्रालय कह लीजिए बड़े, उसमें से एक उनको मिलना चाहिए और कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ का और Madhya Pradesh का प्रभुत्व दिखेगा। लेकिन हाँ, इस बार nda, देखिए nda का एक्सपीरियंस है अपर्णा, लेकिन मोदी जी का एक्सपीरियंस नहीं है सबके साथ जो कोलिजन गवर्नमेंट बोला जाता है उसके साथ चलने का, तो वो कैसे मैनेज करते हैं ये देखने वाला विषय होगा।
हम्म जी जी बिल्कुल। और इसी को लेकर ही यहाँ पर सबकी क्यूरियोसिटी बनी हुई है, क्योंकि हमेशा एक सशक्त मजबूत सरकार चलाते आए हैं, फैसले जो लेने हैं वो लेने हैं, ये एक तरह का उन्होंने डिटर्मिनेशन शो किया है, will power show किया है। अब ऐसे में जस्ट बात भी हो रही थी यहाँ पर, अवनीश बुंदेला ने भी जिक्र किया कि आ, कई ऐसे मुद्दे, खासकर मुसलमानों को आरक्षण का मुद्दा आ, और इसके अलावा वन नेशन वन इलेक्शन में हालांकि जेडीयू ने कह दिया है कि हम तो साथ हैं, हमें हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अवनीश अवनीश जी, आप बीच में कुछ कहना चाह रहे थे, जी कहिए।
देखिए, मैं धवले जी को सुन रहा था, मेरे मित्र, तो धवले जी की बात का मैं वो जवाब देना चाह रहा था कि देखिए, हमने 400 पार का जनादेश नहीं मांगा था। ये किसने मांगा था? नरेंद्र मोदी जी ने। अब जब उनको 400 पार का जनादेश नहीं मिला है तो किसने नकारा?
जनता ने। तो मतलब मोदी जी इस जनादेश को नहीं पा पाए, तो मोदी जी को तो कायदे से प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए, ये हमारी बात थी। अच्छा, एक बात आप समझें, इनके जो सबसे कोर एजेंडे में था राम मंदिर, आप देखें अयोध्या से जनता ने इनको नकार दिया। अपर्णा जी, और आपने देखा बाढ़ आ गई है दो दिन से, जब से अयोध्या से जनता हार, ये हारी है बीजेपी, तो लोगों ने मतलब अयोध्या की जनता के खिलाफ दुष्प्रचार, गालियां देना शुरू कर दी, बड़े बड़े नेता लोग पोस्ट डाल रहे हैं। ये बताता कि हाँ अंधभक्ति असहनशीलता क्या होती है, भाजपा के समर्थक बता रहे हैं। इसके अलावा धवले जी बता रहे थे हमको कि भाई हम निन्यानवे पर रुक गई, हम मानते हैं साहब, हमने कब कहा कि हमको स्पष्ट बहुमत मिल रहा है, हम तो हम तो कोलिशन की, हम तो आप देखिए इंडिया गठबंधन के साथ चुनाव लड़ा हमने, और हमको हम ये मानते हैं कि हमारा प्रदर्शन, हम सरकार नहीं बना पा रहे हैं, स्पष्ट बहुमत नहीं है, लेकिन हमारा प्रदर्शन बेहतर रहा। तो बात यह है, बात है साहब आपकी कि जनादेश आपको नहीं मिला। हमने तो नहीं कहा था कि हमको दो सौ मिल रही है, चार सौ मिल रही। हाँ, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा था कि हमको दो सौ पंचानवे इंडिया गठबंधन को मिलेंगी, नहीं मिली, उसके आसपास थोड़ा हम पहुंचे। तो मैं बात वही कह रहा हूं कि देखिए बात इतनी सी है कि आज आप सरकार तो बना लेंगे नीतीश जी के साथ और इन अपने चंद्रबाबू नायडू जी के साथ, लेकिन कई सारे ऐसे मुद्दे, जैसे अग्निवीर एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिस पर ये दोनों जो थे एकमत नहीं थे, और आप आज अगर करते तो कल आपका निर्णय क्या होगा, कैसे होगा। अच्छा, सबसे बड़ी बात आप देखें, चंद्रबाबू नायडू जी का रिकॉर्ड है कि जब जब वो सरकार में रहे हैं, मेरे संजय राणा जी मेरी बात पर प्रकाश डालेंगे, तो सबसे पहले लोकसभा अध्यक्ष की मांग करते हैं। आपको याद हो अटल बिहारी वाजपेयी जी तैयार नहीं थे, लेकिन जीएमसी बाल योगी जी को उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष बनवाया था, जो भी कारण रहे हों।
आज भी है।
तो अभी आप समझे उनकी लंबी लिस्टें हैं। अटल जी जिन जो कि खुद सिर्फ एक एक सीट है, वो कैबिनेट मंत्री बनना चाह रहे हैं। तो देखिए ये बात सही है, संजय राणा जी ने भी कहा, आपने प्रकाश डाला कि मोदी जी को इस तरह की सरकार चलाने का अनुभव नहीं है, वन मैन आर्मी है वो, यस मैन है वो, उनको आदत नहीं है कि खिचड़ी सरकार चलाएं। तो अब ये देखिए अपर्णा जी, सरकार इनकी बनने जा रही तीसरी बार, मैं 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 बधाई देता हूं, हाँ, तो मैं मैं तो उनको बधाई देता हूं, लेकिन बा, बात इतनी सी है कि ये सरकार चलाना इतना आसान नहीं होगा।
अच्छा तो ठीक है, कम से कम कांग्रेस ने ये माना तो कि वन मैन आर्मी है। हाँ अवनीश जी ठीक है,
और आप देखिए हम पर हम पर टीका हम पर टीका टिप्पणी हम पर टीका टिप्पणी बंद करिए, हम पर टीका,
बिल्कुल बिल्कुल, सरकार चलाना आसान नहीं होगा, उनकी परीक्षा है ना, वो चिंता करेंगे ना। अरे आप वो परी, वो चिंता करेंगे इस परीक्षा की। आप ही की बात पर संजय सर कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन पहले धवले जी,
वही मैं कह रहा हूं, हम पर टीका टिप्पणी बंद करिए, कृपया आप काम करना शुरू करें।
धवले जी।
जी अपर्णा जी, हमारा घर बसा नहीं तो उसकी हमें चिंता नहीं, लेकिन दूसरों का घर उजड़ जाना चाहिए इसकी हम चिंता कर रहे हैं। बाहर एक कांग्रेस अपना खुद की निन्यानवे आ रही है, दस वर्षों से विपक्ष में रहने के बाद भी सिर्फ सौ मतलब ट्रिपल डिजिट में अपनी सीटें नहीं आई है, उसकी चिंता छोड़ के भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में nda की सरकार कैसी बनी।
अरे वाह, हमारी लड़ाई संविधान को बचाने की थी धवले भाई, हो गई।
अवनीश जी, 2000 2014 में भारतीय जनता पार्टी की 282 सीटें, 282 सीटें थी, तो भी nda की सरकार थी, nda के अलायंस मिनिस्टर हुआ करते थे, अलायंस के पार्टनर्स हमारे मिनिस्टर थे।
संविधान बचा लिया हमने।
2019 में भी हमारे अलायंस के पार्टनर मिनिस्टर हुआ करते थे। 2024 भी कोई बहुत डिफरेंट नहीं है। ठीक है, भारतीय जनता पार्टी को इंडिविजुअल अपने हाथ में मेजोरिटी नहीं मिली, लेकिन हमें अलायंस की सरकारें चलाने का बहुत अच्छा अनुभव है। हम किसी परिवार के नेतृत्व में सरकार नहीं चलाते, संगठन और हमारे कार्यकर्ताओं ने जो सरकार बनानी वो हमारे नेतृत्व जो जमीन से लोग गए वो सरकार चलाते।
धवले जी थोड़ा कंटेंट सुधारें, आप ले देके गांधी परिवार पर क्यों आते हैं, ये मेरी आपत्ति है।
रही बात नहीं, गांधी परिवार को यह प्रश्न चिन्ह उठना चाहिए कि पहली बार खड़गे, पहली बार खड़गे जी ने कांग्रेस को निन्यानवे सीटें दिलाई, कांग्रेस को खड़गे जी को सौंप देना चाहिए, कांग्रेस को
अपर्णा जी, अपर्णा जी ले देके गांधी परिवार पर आते हैं, अध्ययन करके आया करें अजय धवले जी। मैं कई बार टोक चुका हूं, मैंने डिबेट के पहले यहाँ जो ऑफिस के थे इन लोगों को कहा था कि अजय धवले तो सिर्फ गांधी परिवार की बात करेंगे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
खड़गे जी को कांग्रेस को सौंप देना चाहिए।
इसके अलावा थोड़ा अध्ययन करिए अजय जी, अभी बहुत लंबा वकील हैं आप पेशे से, कृपया करके थोड़ा अध्ययन किया करें।
नहीं, खड़गे जी को निन्यानवे सीटें आई है,
ले देके एक परिवार, एक परिवार, एक परिवार, एक परिवार,
अरे ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक परि
जी खड़गे जी के नेतृत्व में निन्यानवे सीटें आई है,
मैं कह दूं जैसा कि क्या, जैसा कि क्या योग्यता है कि वो बीसीसीआई का सचिव बना
खड़गे जी के नेतृत्व
ठीक है,
बैठा, मुझे बताएं क्या
में सीटें आई है।
ठीक है, एक मिनट,
योग्यता है जयशाह की, मुझे बताएं।
अब जैसा आपको उठा लिया इन्होंने,
एक परिवार, एक परिवार की बात करते हैं।
ठीक है, ठीक है, एक मिनट, हाँ अवनीश बुंदेला जी ठीक है, ठीक है, आप ही के नोट्स
ये, अरे थोड़ा पढ़ें लिखें, अध्ययन करें, थोड़ी जानकारी करें धवले जी।
लेकिन खड़गे जी को खड़गे जी को सम्मान मिलना चाहिए, खड़गे जी को सम्मान मिलना चाहिए।
फॉलो कर लेंगे, आपके पड़ोसी ही है वो, चिंता मत कीजिए, ठीक है। हाँ
निन्यानवे सीटें उनके नेतृत्व में आई है।
मल्लिकार्जुन खड़गे का श्रेय दे रहे हैं ना आप, ठीक है।
खड़गे जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, चिंता मत करें, चिंता ना करें।
आ, संजय सर,
दो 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 चीजों का मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ।
राहुल जी पहले उनको बिठाते, बाद में खुद बैठते हैं।
देखिए भारतीय
देख लें, वीडियो देख लें।
दो चीज मैं रखना चाहता हूँ। देखिए ऐसा है कि परिवार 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 बोध के भारतीय जनता पार्टी को भी नैरेटिव जो सेट करना है इसको बंद कर देना चाहिए कि देश की जनता इतनी मूर्ख नहीं है कि वो नहीं जानती कौन परिवारवादी है कौन परिवारवादी नहीं है। तो इनको अपना राजनीति करनी चाहिए और देश की और जनता के हित में प्लान बनाने चाहिए, दैट्स इट. ये पहला मेरा था। दूसरा ये है कि देखिए धवले साहब ने बोला, जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं हमारे मित्र, उन्होंने ये बोला कि बुंदेला जी सॉरी, उन्होंने बोला कि भगवान राम का आशीर्वाद नहीं मिला।
बुंदेला जी, जी
भगवान राम किसका रूप थे? वो विष्णु जी का रूप थे। और जगन्नाथ पुरी किसका? विष्णु जी का भगवान का है। बालाजी किसके हैं? विष्णु जी का ही रूप अवतार माने जाते हैं। तो दोनों जगह पे भगवान भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं आशीर्वाद मिला है। और एक ऐसा नहीं कि भगवान राम का आशीर्वाद नहीं मिला है, नहीं नहीं, भगवान राम का, भगवान राम का भी उनको आशीर्वाद मिला है।
नासिक में नहीं मिला संजय भाई, <laughs> नासिक में नहीं मिला, खाटू श्याम में नहीं मिला,
हो सकता है मैं नहीं वह बता तो रहा हूं, थोड़ी कमियां रह गई हैं जिसपे इनको चिंतन करना चाहिए, लेकिन भगवान का दो दो भगवानों का आशीर्वाद प्राप्त है।
रामेश्वरम में नहीं मिला।
देख लीजिए क्वीन क्लीन स्वीप, छत्तीस से सैंतीस सीटें वहां पे आ गई, नहीं तो फिर सरकार कहां से बनती।
अरे साहब
अरे
तो आशीर्वाद
आप बच रहे हैं।
देवभूमि का आशीर्वाद मिला है अवनीश बुंदेला जी, उत्तराखंड का, हिमाचल का आशीर्वाद मिला है, खैर उसमें नहीं जाएंगे, ठीक है।
मिला दे, देवभूमि उत्तराखंड से है, पूरा पूरा।
जो उनका अति आत्मविश्वास कहीं ना कहीं कमजोर कर गया है बीजेपी को अंदर अंदर, और जाहिर तौर पर इस पर अंदर खाने मंथन चल भी रहा होगा। जयंत सर, मैं अब आपके पास आते हुए यहाँ पर देखिए पूरी जो खींचतान है, यहाँ कांग्रेस इंतजार कर रही है, इसी उम्मीद में बैठी है कि ये लोग नहीं चला पाएंगे खिचड़ी सरकार, और कल नहीं तो कल, आज नहीं तो कल ये ढेर होगी ही।
अटल जी के ज़माने में भी nda की सरकार कोलिशन गवर्नमेंट थी और उस समय एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना था। अब ये बात सही है कि मुस्लिम को आरक्षण देना और ये सारा तो उनका एजेंडा है टीडीपी का, और ये नीतीश कुमार भी मुसलमानों के खिलाफ कोई भी मामला मतलब वो उसके मतलब यूसीसी वगैरह के खिलाफ हैं वो, तो ऐसी स्थिति में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा और उसके तहत सरकार चल सकती है। पर यह जरूर है कि जो मोदी की गारंटी वाली बात थी अब वो उसको पीछे रखना पड़ेगा और एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को आगे करना पड़ेगा। तो ये एक स्थिति है। और थोड़ा सा अब जो एरोगेंस है वो एरोगेंस भी कम होगा थोड़ा सा सरकार का, क्योंकि बहुमत स्पष्ट नहीं है।
हम्म।
तो अब nda के सब साथियों को को साथ लेके चलना ही है, ये बात भी जरूरी है।
और अब खुद खुलकर जो नेता है बोलने भी लगे हैं। यूपी में हम देख ही रहे हैं किस तरह से मुखर हो गए हैं, सब विश्वासघात की जांच बात करें।
एक ए, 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 एक चीज मैं ऐड करना चाहता हूं भाई साहब की बातों पे।
जी हाँ संजय सर।
देखिए ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी को दिखाया जाता है कि मुस्लिम विरोधी है। जो यूपीए के शासन से चार दशमलव पांच प्रतिशत जो सरकारी नौकरी थी, वो सेंटर की बात कर रहा हूं, उसमें मुस्लिमों का प्रतिनिधि मतलब प्रतिनिधित्व था या टोटल कह सकते थे। बीजेपी गवर्नमेंट दस दशमलव पांच प्रतिशत बढ़ गया है, यानी जो परसेंटेज है तकरीबन छह प्रतिशत बढ़ गया है। तो ये बोल देना कि मुस्लिम विरोधी है, ये थोड़ा सा मुझे लगता है कि सत्यता से परे है, सत्यता से दूर है। तो हम ये चीज़ों को देखिए, मुस्लिम भी इसी देश के नागरिक हैं, रिजर्वेशन देना है नहीं देना है वो संवैधानिक तरीके से प्रोसेस में होगा।
हम्म।
कुछ चीज़ें जेडीयू बदलेगी, कुछ पे टीडीपी बदलेगी, कुछ पे भारतीय जनता पार्टी पड़ी, लेकिन सर की बातों से एक मैं सक्षम हूं, वो जो।
इन सब में इस समय मैं एक कमेंट करना चाहूंगी संजय सर कि आ, पाकिस्तान ने भी कहा है कि आ, एक कमेंट किया है सरकार की स्थिति को लेकर कि सरकार बनने जा रही है मोदी की, लेकिन मुस्लिम अलायंस जो पार्टीज हैं उनके सहयोग से। ठीक है, इस चर्चा में इतना ही समय था मेरे पास। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए और तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh.